नमस्कार, BiharNews में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रीति और खबरों की शुरुआत राजधानी पटना से करेंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी, गृह सचिव और अन्य वरीय अधिकारियों के साथ आवास पर बैठक के बाद लॉकडाउन के परिप्रेक्ष्य में मुख्यमंत्री ने बिहार वासियों को राहत पैकेज देने की घोषणा की है। मुख्यमंत्री के राहत पैकेज में राशन कार्ड धारियों को एक माह का मुफ्त अनाज, पेंशनधारियों को तीन माह का अग्रिम पेंशन, लॉकडाउन वाले क्षेत्रों में सभी राशन कार्ड धारियों को प्रति परिवार एक हजार रुपए और चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों को एक माह का अतिरिक्त मूल वेतन के समतुल्य प्रोत्साहन राशि देने की घोषणा की गई है।
बैठक में लॉकडाउन के परिप्रेक्ष्य में लोगों को सहायता पैकेज देने के संबंध में कुछ निर्णय लिए गए। नंबर एक, सभी राशन कार्डधारी परिवारों को एक माह का राशन मुफ्त में दिया जाएगा। दो, सभी प्रकार के पेंशनधारियों, मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन, दिव्यांग पेंशन, विधवा पेंशन, वृद्धावस्था पेंशन को अगले तीन माह की पेंशन अग्रिम तौर पर तत्काल दी जाएगी। यह राशि उनके खाते में सीधे अंतरित की जाएगी। तीसरा, लॉकडाउन क्षेत्र के सभी नगर निकाय क्षेत्रों एवं प्रखंड मुख्यालय की पंचायत में अवस्थित सभी राशन कार्डधारी परिवारों को एक हजार रुपये प्रति परिवार दिया जाएगा। यह राशि डी बी टी के माध्यम से उनके खाते में अंतरित की जाएगी। चौथा, पहली क्लास से लेकर बारहवीं क्लास तक के सभी छात्र छात्राओं को देय छात्रवृत्ति इकतीस मार्च दो हज़ार बीस तक उनके खाते में दे दी जाएगी। सभी चिकित्सकों एवं स्वास्थ्य कर्मियों को एक माह के मूल वेतन के समतुल्य प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। मेरा अनुरोध है कि लॉकडाउन के संबंध में राज्य सरकार द्वारा दी जा रही सलाह का सब लोग अनुपालन करें, क्योंकि सबों के सहयोग से ही इस महामारी को निपटने में सफलता मिलेगी।
आप सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।
लॉकडाउन के बावजूद कानून की धज्जियां उड़ाते लोगों को देख बिहार के डी जी पी गुप्तेश्वर पांडे ने एक वीडियो जारी कर लोगों से हाथ जोड़कर अपील की है कि लोग बिना वजह के घरों से बाहर ना निकले। डी जी पी ने हर समुदाय के लोगों से अपील करते हुए कहा है कि लॉकडाउन आपके लिए ही है।
नमस्कार, मैं गुप्तेश्वर पांडे, डी जी पी बिहार। मैं हाथ जोड़कर के प्रार्थना करता हूं तमाम बिहार के लोगों से, हर जात हर मजहब के, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, मजदूर हो, किसान हो, वकील हो, व्यापारी हो, हर जात हर वर्ग हर समुदाय के लोगों से अनुरोध करता हूं, मान जाइए। लॉकडाउन का मतलब लॉकडाउन, कंप्लीट कर्फ्यू की तरह एसेंशियल सर्विसेज, इमरजेंसी सर्विसेज केवल चालू हैं, जैसे राशन की दुकान हो गई, gas, petrol pump, gas station, दवा की दुकान, हॉस्पिटल जाना हो, इसके अलावे कोई आदमी घर से नहीं निकलेगा। आपने सहयोग किया जिस दिन जनता कर्फ्यू का दिन था, तो पूरी दुनिया ने इसको देखा, बिहार के अनुशासन को, आपके धैर्य को, और ये पूरी दुनिया ने देखा। ये आपके लिए हम लोग कर रहे हैं, ये सरकार आपको बचाने के लिए कर रही है, ये बिहार को बचाने के लिए कर रही है, ये पूरे मुल्क को बचाने के लिए कर रही है, मानवता को बचाने के लिए कर रही है। ये ये संक्रमण से फैलता है कोरोना। आपको नहीं पता कौन आदमी कहां किससे स्पर्श कर गया है, और किसी के स्पर्श मात्र से ये कोरोना फैल जाता है। इकतीस तक शपथ खाइए कि आपातकालीन परिस्थिति को छोड़कर आप किसी भी परिस्थिति में घर से नहीं निकलेंगे। जो जनता कर्फ्यू के दिन रविवार को आपने नजारा पेश किया, वही नजारा बिहार में इकतीस मार्च तक अगर आप पेश करेंगे, हिम्मत, धैर्य, अनुशासन का परिचय देंगे, कोरोना हार जाएगा, कोरोना भाग जाएगा, हम जीत जाएंगे, बिहार जीतेगा, देश जीतेगा, मानवता जीतेगी। हाथ जोड़ करके अनुरोध कर रहा हूं।
राजधानी पटना में लॉकडाउन के दूसरे दिन पटना पुलिस काफी मुस्तैद दिखी। जगह जगह पर लोगों से पूछताछ भी की गई कि आखिर वो लोग घर से बाहर क्यों निकले हैं। वहीं बेवजह बाहर निकले लोगों को वापस घर भेज दिया गया। ऐसे में नेशनल हाईवे गया पटना मुख्य मार्ग का जायजा लिया हमारे संवाददाता विशाल चौहान ने।
लॉकडाउन कर दिया गया है, डेक डेक पर चेकिंग लग चुका है। आप एक जगह झूठ बोल करके आगे जाइएगा, दूसरे जगह।
नमस्कार, आप देख रहे हैं BiharNews, मैं हूं आपके साथ विशाल। इस वक्त हम राजधानी पटना के नेशनल हाईवे पे खड़े हैं। ये हाईवे आपको बता दें ये गया और पटना को जोड़ती है। वही ये आप हाईवे देख रहे हैं जहां पे ये मुख्य मार्ग है गया जाने के लिए, और इसी रास्ते से गया लोग आते जाते हैं।
जो भी मोटरसाइकिल इधर आगे बढ़ रहा है, आप लोगों से हमारा गुजारिश है कि आप लोग वापस घूम जाइए, अपना अपना घर चले जाइए।
और आपको बता दें अभी जो हालात यहाँ पे है बिल्कुल लॉकडाउन स्थिति में है। यहाँ पे बिल्कुल सेवाएं ठप कर दी गई, चाहे हम बस सेवाएं की बात कर ले, चाहे ऑटो सेवाएं की बात कर ले, तमाम सेवाएं हैं जो बिल्कुल तरह पे यहाँ पे ठप कर दी है।
पूरे राजधानी शहर को लॉकडाउन कर दिया गया है, देख देख पर सघन चेकिंग लग चुकी है।
और प्रशासन, जी हम बात कर ले प्रशासन की, तो काफ़ी यहाँ पे चौकन्नी दिख रही है।
आप एक इंच भी आगे पीछे नहीं जा सकिएगा।
यहाँ पे आने जाने वाले हर व्यक्ति की रोक टोक की जा रही है, उनसे पूछताछ की जा रही है आखिर आप क्यों जा रहे हैं, उनसे इस तरह का यहाँ पे पूछ पूछा जा रहा है सवाल।
अगर आप कानून को तोड़िएगा तो आपके ऊपर सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई किया जाएगा, आपका गाड़ी सीज किया जाएगा, आपके ऊपर एफ I R किया जाएगा, आपको काफी दंडित किया जाएगा।
और उसके बाद जितनी इमरजेंसी जब निकल रही है, उनकी जो बातों से emergency की वो बातें कर रही है, चाहे हॉस्पिटल की चाहे डेली की सामान खरीदने की, तो इन्हें यहाँ पे छोड़ा जा रहा है।
आप लोग टी वी देख रहे हैं, चैनल को देख रहे हैं, हर चीज देख रहे हैं, फिर भी पुलिस वाले को आप लोग मजबूर कर रहे हैं।
और साथ ही साथ ये भी हिदायत दी जा रही है कि अगर आप यहाँ से झूठ बोल के जाएंगे तो आगे आप फंस जाएंगे, क्योंकि आगे भी चेकिंग है।
इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग वापस चले जाइए,
आपको बताते चलिए जो आप दृश्य देख रहे हैं, ये यहाँ पे एक समय ऐसा हुआ करता था कि यहाँ पे काफ़ी भीड़ हुआ करती थी, काफ़ी रश हुआ करती थी।
कोई भी मोटरसाइकिल लेके मत आइए इधर।
ये नेशनल हाईवे है और यहाँ पे लंबी लंबी बसों की कतार हुआ करती थी।
जो आवश्यक जरूरी चीज है, जो हॉस्पिटल में कार्य कर रहे हैं, उसके पास आइडेंटिटी कार्ड रहेंगे, उसको हम लोग चेक कर लेंगे, उसके बाद ही पास मिलेगा।
और ये काफ़ी जो ये गाँव है वो काफ़ी बिजी वाला गाँव है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि बिल्कुल भी सन्नाटा लगा हुआ। जैसे आप बता दें लॉकडाउन की जो दूसरा दिन है वो आज यहाँ है, और जो पहली दिन है वो किसी से छुपा हुआ नहीं है कि बिहार के लोग जो लोग हैं उन्होंने ठीक से फॉलो नहीं किया था, जिसको देखते हुए आज जो है पटना पुलिस और साथ ही साथ बिहार पुलिस काफ़ी मुस्तैद दिख रही है और काफ़ी सख्त रवैया अपनाई हुई है।
ऐसे आने जाने वाला धंधा को छोड़ दीजिए आप लोग।
तो आप इसी दौरान देखें और हमसे जुड़ेंगे कि आखिर वो क्या कुछ कहेंगे।
आग्रह है कि आप लोग पुनः वापस चले जाइए, आप अपने बचिए और समाज को भी बचाइए।
करवाने जाना है, भाई है, पेशेंट है, किडनी पेशेंट है। तो ऐसे तो सप्ताह में दो दिन होता है, संडे को होना था तो ये मिस कर।
कहाँ में हो रहा है?
निरामया हॉस्पिटल में हो, निरामया हॉस्पिटल हनुमान नगर।
हैं? कौन सी हो रहा है?
डायलिसिस होता है सर।
कौन कौन वाहन है आपका?
किडनी पेशेंट, किडनी का पेशेंट जी।
ठीक है, कौन वाहन है? कौन वाहन से जा रहा है?
दो पहिया बाइक है।
कौन सी से जा रहा है? बाइक से ठीक, जाइए जाइए, लेकिन झूठ झाट मत बोलिए।
नहीं सर, नहीं सर, देखिए ना सर।
झूठ बोलिएगा डेग डेग पर चेकिंग होगी, आप फंस जाइएगा। जाइए जाइए जाइए।
क्या कुछ परेशानियों का दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ रहा है?
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। हम लोग अभी समझा रहे हैं, बुझा रहे हैं, हर आदमी को मना रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। तीन हिस्सा आदमी पालन कर रहे हैं। इमरजेंसी सेवा जो है आपातकाल के लिए, जैसे गैस है, दूध है, सिलेंडर है, या जो हॉस्पिटल में कार्यरत हैं उन लोगों के लिए हम लोग एंट्री पास दे रहे हैं। सघन से सघन चेकिंग लगाए हुए हैं कि ये बहुत कोरोना खतरनाक बीमारी है, एक जगह से दूसरे जगह तक न फैले, इसके लिए हम लोग पूरे थाना, पूरे प्रशासन मिल के हम लोग एकदम सतर्कतापूर्वक काम कर रहे हैं।
बिहार में कोरोना वायरस पर लगाम को लेकर लॉकडाउन का भाजपा ने सूबे की जनता से पालन करने की अपील की है। पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता डॉक्टर राम सिंह ने यह समय काफी संकटपूर्ण है यह कहा है। ऐसी हालत में हर बिहार वासियों को अपने अपने घरों में ही रहकर कोरोना को पराजित करने का उदाहरण प्रस्तुत करना चाहिए।
लॉकडाउन तो जो बना किया गया है सरकार के द्वारा घोषणा, उसका लोगों को पालन करना चाहिए, क्योंकि ये लॉकडाउन कोई सरकार के लिए नहीं है, बल्कि अपनी सुरक्षा के लिए है, अपने परिवार की सुरक्षा के लिए है, अपने समाज की सुरक्षा के लिए है, अपने देश की सुरक्षा के लिए है। तो इसका तो हर एक लोगों को पालन करना चाहिए। और बहुत सारे जो भागदौड़ की ज़िंदगी में समय नहीं दे पाते थे बच्चों को, परिवार को, वो घर में अपना समय दे कर करके पॉजिटिव थिंकिंग रखें और अपना कुछ काम भी करें, कुछ पढ़ाई भी कर लें अच्छे अच्छे चीज़ों का।
विश्व भर में कोरोना के खिलाफ जारी जंगे मुहिम में मोकामा नगर परिषद ने भी ताल ठोकने की कवायद का आगाज कर दिया है। मोकामा नगर परिषद ने इस महामारी के खिलाफ सफाई अभियान को अपना हथियार बनाया है। अट्ठाईस वार्डों वाले इस सी ग्रेड के शहर में युद्ध स्तर पर सफाई अभियान चलाया जा रहा है।
सबसे पहले तो हम लोगों ने नाला और राही करना शुरू फिर से शुरू कर दिया है। केमेक्सिन, चूना और ब्लीचिंग पाउडर का छिड़काव कर रहे हैं मिला के। उसके बाद लगातार फॉगिंग मशीन से भी स्प्रे किया जा रहा है और बार बार ये पब्लिक को इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि एक जगह कोई भी भीड़ ना लगाए। और ख़ास करके मैं तो खुद भी चेकिंग पर निकल रहा हूँ कि सारी दुकानें बंद हों, सिर्फ जो एसेंशियल सर्विसेज हैं वो खुला रहे। और बाकी हम लोग लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं। हमने सफाई कर्मचारी को भी निर्देश दिया है कि कहीं भी भीड़ नहीं लगाना है, जल्द से जल्द वो अपना बेसिक सफाई का काम करके अपने घर में चले जाएं।
कोरोना को लेकर शुरुआती जंग और लोगों की लापरवाही की जो तस्वीर सामने आई, उसके बाद सड़कों पर पुलिस ने मोर्चा संभाल लिया है। बिहार में लॉकडाउन के आदेश के खिलाफ सड़कों पर निकले लोगों को पकड़ पकड़ पुलिस फाइन काटती नजर आई। बड़ी संख्या में सड़क पर उतर पुलिस हर आने जाने वाले लोगों से बाहर निकलने की वजह पूछती दिख रही है और जो लोग बेवजह घूमते दिख रहे हैं उनका चालान भी काटा जा रहा है।
क्या कर रहे हैं सर आप लोग?
देखिए, सरकार ने जनता की सुरक्षा के लिए, उन्हीं के हित के लिए ये लॉकडाउन का आदेश दिया है, लेकिन कुछ लोग इसको सीरियसली नहीं ले रहे हैं, इसीलिए पुलिस को उतरना पड़ रहा है इसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए।
क्या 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 फाइन?
देखिए, एफ I R का प्रावधान है। ये इस समय जो लोग घूम रहे हैं वो दूसरों की लाइफ को डेंजर में डाल रहे हैं, तो इंडियन पिनल कोड के सुसंगत धाराओं के अंदर उनके ऊपर आवश्यक कार्रवाई की जाए।
सरकार के लॉकडाउन की घोषणा के बाद भी सासाराम में बड़ी लापरवाही देखने को मिल रही है। सासाराम के फजलगंज स्थित एक मॉल खुला रहा और मॉल में दिन भर लोग खरीदारी करते रहे। कोरोना वायरस को लेकर सरकार के निर्देश के बाद भी आखिर मॉल कैसे खुले रहे, यह प्रशासन पर एक बड़ा सवाल खड़ा करता है। इस संबंध में सदर एस डी ओ राजकुमार गुप्ता से जब पूछा गया तो उन्होंने बताया कि उनके संज्ञान में ये मामला आया है, वो कार्रवाई करेंगे।
सैकड़ों की संख्या में भीड़ जमा हुई है सर, क्या कहेंगे इस पे?
रूप से हम मॉनिटर करेंगे, अगर वह इस तरह का काम कर रहे हैं तो निश्चित रूप से कार्रवाई करेंगे, कड़ी कार्रवाई करेंगे।
बात करें फतुहा की तो सरकार की एहतियातन कार्रवाई एवं निर्देशों का फतुहा पुलिस अनुमंडल में घोर उल्लंघन हो रहा है। फतुहा बाजार, दनियावा बाजार की सभी अनुपयोगी दुकानें खुली रही। जगह जगह पर लोगों का झुंड भी देखा गया। मीट, मुर्गा, मछली की दुकानें भी खुली रही। वहीं फतुहा के जिला परिषद सदस्य ने सड़क पर घूम रहे ग्रामीणों को हाथ धोने के लिए सैनिटाइजर बांटकर जागरूकता अभियान चलाया, जबकि कुछ युवकों ने मास्क देकर लोगों को सड़क पर मास्क लगाकर चलने की हिदायत दी है। हम पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष रंजीत कुमार चंद्रवंशी ने एक बयान जारी करते हुए कहा है कि बिहार प्रदेश में कोरोना वायरस से हुई मृत्यु बहुत ही दुखद है। सभी को कोरोना वायरस जैसे भयावह बीमारी के खिलाफ लड़ाई तेज करनी चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री सहायता राहत कोष में आर्थिक सहयोग देने की भी घोषणा की है।
कोरोना वायरस को लेकर पूरा देश ही नहीं पूरा विश्व कराह रहा है। ऐसी स्थिति से निपटने के लिए हम पार्टी के सारे कार्यकर्ता बिहार सरकार के हर सकारात्मक कार्यों का सराहना करती है, सहयोग करने के लिए तत्पर है और साथ ही मुख्यमंत्री सहायता राहत कोष में कुछ आर्थिक मदद करने के लिए भी तत्पर है। बिहार सरकार को चाहिए कि उन तमाम गरीबों के बीच में उनकी रोटी खाने पीने के कुछ व्यवस्था करें, क्योंकि उन लोग घरों में कैद हैं। रोजमर्रा की जिंदगी जीने के लिए उन लोगों को जो सामग्री चाहिए उसकी उपलब्धता कराएं, क्योंकि वो लोग रोज कमाते हैं, रोज खाते हैं। इसलिए बिहार सरकार इस पर ध्यान दे और हम पार्टी के सभी कार्यकर्ता बिहार सरकार के सहयोग करने के लिए तत्पर है। धन्यवाद।
इकतीस मार्च तक लॉकडाउन की घोषणा किए जाने के बाद लोग राशन की दुकानों पर लंबी लंबी लाइनें लगाकर राशन लेने के लिए जद्दोजहद करते दिखे। एक ओर जहां कोरोना वायरस से बचाव के लिए पूरे राज्य को लॉकडाउन जनता के हित में किया गया है, तो वहीं दूसरी तरफ इसका साइड इफेक्ट भी देखने को मिल रहा है। इस संदर्भ में राशन खरीदारी करने आए लोगों ने बताया कि दुकानदारों के द्वारा कालाबाजारी भी की जा रही है, मनमाने दामों पर खाने पीने के सामान भी दिए जा रहे हैं।
कल के रेट, शनिवार का रेट बिक रहा था चौसठ रुपये किलो मसूर दाल, आज मसूर दाल बिक रहा है चौरासी रुपये किलो।
और
राहड़ दाल बिक रहा है सौ रुपये किलो, जो बिकता था चौरासी रुपये किलो।
चावल की बोरी में दाम
चावल नहीं बेचते भैया हम।
और
और क्या चीज बताओ,
इतनी रेट बढ़ गई वजह?
वजह बंदी के कारण माल नहीं आ रहा, इसी के कारण अनाप शनाप भाव बिक रहा है, ट्रांसपोर्ट बंदी है इसीलिए भैया।
जिस तरीके से आज गोदाम मंडी खुली है, लोगों का इतना सारा भीड़ है, इससे तो वायरस फैलेगा, पूरा वायरस पूरा इतनी भीड़ के चलते वायरस फैलेगा। इसलिए मैं सरकार से अनुरोध करता हूं कि दो ही घंटे दुकान खोलने को अनुमति दिया जाए, दवा हो या सब्जी हो या किराना हो या मंडी हो, ताकि वायरस नहीं फैले।
बड़े बड़े स्टॉकिस्ट हैं, वो अपना बिल्कुल माल चाप लिए हैं और जो भी थोड़ा थोड़ा माल निकाल रहे हैं वो जो बिकना चाहिए दस रुपये कोई आइटम वो सीधे पंद्रह रुपया बारह रुपया कर करके बेच रहे हैं, थोड़ा थोड़ा माल निकाल रहे हैं।
कालाबाजारी को लेकर क्या है?
जी, कालाबाजारी के लिए हम लोगों ने एस डी एम लेवल पे एक टीम बनाया है और डायरेक्शन दिया है कि ये टीम घूम घूम के रेट्स को चेक करेगी, सुनिश्चित करेगी उसका अनुपालन हो। डिस्ट्रिक्ट कंट्रोल रूम जिसका number double two double two two double two double two two five nine है, उस पर लोग कंप्लेन कर सकते हैं और उसके बाद उस जगहों पर छापेमारी की कार्रवाई की जाएगी। साथ ही में सभी किराना स्टोर जो कि उनको बोला गया है कल से वो रेट लिस्ट जो मेजर आइटम्स जो इम्पोर्टेंट आइटम्स हैं उसका अपने यहाँ पर उसको भी रखेंगे, डिस्प्ले पे रखेंगे या उनके पास रखेंगे, जिसको कि लोग मांग सकते हैं, देख सकते हैं, उसके आधार पर लोग पे करेंगे। फल और सब्जी के लिए भी हम लोगों का एक प्रयास है कि किस तरह से एक कोई मूल्य जो औसतन मूल्य है उसको हम लोग जगह जगह डिस्प्ले कर सकें मंडियों के आसपास, ताकि उसका भी कालाबाजारी।
परसा प्रखंड क्षेत्र में लॉकडाउन का दमदार असर देखने को मिला। लॉकडाउन को सफल बनाने के लिए प्रखंड प्रशासन पूरी तरह से तैयार है। कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के उपाय और लोगों को सतर्क रहने की अपील की गई। बी डी ओ, सी ओ सहित थाना अध्यक्ष ने लाउड स्पीकर से प्रचार प्रसार के माध्यम से लोगों को जागरूक किया।
बी डी ओ साहब, सी ओ साहब, थाना अध्यक्ष और पुलिस बल के सहयोग से हम लोग परसा प्रखंड के के अंतर्गत जो लॉकडाउन का निर्देश दिया गया है उसके आलोक में सभी आवश्यक वस्तुओं को जो सरकार के द्वारा छूट दिया गया उसको छोड़ करके सभी दुकानें बंद कराया गया। उसमें आम जनता, जनप्रतिनिधि और सभी लोगों का सहयोग प्राप्त हुआ है। और हम लोग प्रचार भी किए हैं कि अनावश्यक अपने घरों से नहीं निकलें, बचकर रहें, सचेत रहें और सजग रहें।
अब आप BiharNewsTv को अपने मोबाइल पर भी देख सकते हैं। इसके लिए प्ले स्टोर से आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना होगा। इसके साथ ही आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि बिहार की तमाम बड़ी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। इस वक्त की खबरों में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, लेकिन देखते रहिए BiharNews. नमस्कार।